जय हिंद दोस्तों, welcome back to another video. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 60 question most important cooling system से, cooling system, radiator, thermostat valve से। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि एयर कूल्ड इंजन के लाभ निम्न में से क्या है? ये हल्के होते हैं, इनमें लीकेज नहीं होती, एंटी फ्रीज की आवश्यकता नहीं होती, उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रति हॉर्स पावर पर फिन्स की सतह का क्षेत्रफल होना चाहिए, मतलब कितना होना चाहिए? ये बीआरओ के एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन अपने तो भी कर लेते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा, 1400 से 2400। ये ऑप्शन, ये बीआरओ के अंदर ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। सिंपल जो पहला क्वेश्चन है वो पूछा जाएगा और नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन भी नहीं पूछा जाएगा। चौथा क्वेश्चन है कि रेडिएटर के जोड़ डैश डैश द्वारा बनाए जाते हैं, तो option A welding, soldering, brazing या फेविकॉल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी सोल्डरिंग के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंजन रेडिएटर में ताप का संचरण किसके द्वारा होता है? संवहन, संचारण या विकिरण या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए संवहन। ठीक है, छठा क्वेश्चन है हमारे पास, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, थर्मोस्टेट वॉल्व डैश डैश से कम तापक्रम के पानी को अपने अंदर से नहीं गुजरने देता, 95 डिग्री या 96 डिग्री, 77 डिग्री, 87 डिग्री। तो इसका सही आंसर क्या होगा? 77 डिग्री का टेम्परेचर है वो थर्मोस्टेट अपने अंदर से नहीं गुजरने देगा, क्योंकि वो ओपन ही नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि वाटर जैकेट बनाया बना होता है सिलेंडर ब्लॉक पर, संप में, दोनों के बीच में, कहीं भी। तो इसका सातवें का आंसर करेक्ट क्या होगा? सिलेंडर ब्लॉक पर। आठवां क्वेश्चन है हमारे पास, प्रयोग में आने वाली जमावरोधी पदार्थ है, प्री इग्निशन, डेटोनेशन, नोकिंग, उपरोक्त सभी। तो आठवें का करेक्ट आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी, प्री इग्निशन, डेटोनेशन या नोकिंग दोनों। ठीक है, तीनों ही होगी ये ऑप्शन। नौवां क्वेश्चन है, cooling system के प्रयोग न करने से निम्न में से कौन सा दोष आ जाता है? प्री इग्निशन, डेटोनेशन, नोकिंग। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट दसवां क्वेश्चन चलते हैं हम। दसवां क्वेश्चन है हमारे पास कि एयर फिन्स में एयर फिन्स बने होने से सिलेंडर पर क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन ए हवा का क्षेत्रफल बढ़ जाता है, ऑप्शन बी हवा का क्षेत्रफल कम हो जाता है, सिलेंडर तक हवा नहीं पहुंचती है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन ए हवा पर हवा का क्षेत्रफल बढ़ जाता है, तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए। थर्मोसाइफन की निम्न हानि है, क्या हानि है? यह छोटे वाहनों के लिए उपयुक्त है, इसकी दक्षता कम होती है। तो इसका ए और बी दोनों सही है, निम्न हानि है ये। बारहवां क्वेश्चन है हमारे पास, पानी को किसके प्रयोग करके ठंडा किया जाता है? रेडिएटर से, फिन से, वाटर जैकेट से। तो इसका सही आंसर क्या होगा कि रेडिएटर से या वाटर जैकेट से। तो इसका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में कीजिए, सही आंसर क्या होगा इसका।
तेरहवां क्वेश्चन हमारे पास कि निम्न में से टेम्परेचर गेज कार्य करता है। टेम्परेचर गेज क्या कार्य करता है? इंजन के कूलेंट का ताप दर्शाता है, इंजन के ताप को दर्शाता है, इंजन ऑयल के ताप को दर्शाता है, या ऑप्शन डी कि इनमें से कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, इंजन के कूलेंट ताप को दर्शाता है। चौदहवां क्वेश्चन है हमारे पास कि निम्न में से एंटी फ्रीज लोशन होता है, ग्लिसरीन, अल्कोहल, ए और बी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा ग्लिसरीन भी होता है और अल्कोहल भी होता है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा इसमें। निम्न में से कौन सा कार्य एंटी फ्रीज लोशन का है? रेडिएटर का पानी ठंडा करना, रेडिएटर के पानी को जमने से रोकना, तो ये बी सही है। सी देख लेते हैं, रेडिएटर को पानी देना, तो ये डी सी गलत है, डी गलत है, ए गलत है, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा कि इंजन के अधिक गर्म होने का कारण निम्न में से क्या है? इंजन का जाम होना, प्री इग्निशन होना, वाल्व की टाइमिंग गलत होना, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा यहाँ पे उपरोक्त सभी। रेडिएटर बना होता है तांबा, पीतल, लोहा, या डी ए और बी दोनों, तो ए और बी दोनों होगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि air cooled air cooled engine cylinder के बाहर बनी पत्तियां क्या कहलाती है? फिन्स कहलाती है। आपने पढ़ा ही होगा, पहले डिस्कस किया था चैप्टर में। उन्नीसवां क्वेश्चन है कि थर्मोस्टेट वाल्व कहाँ फिट होता है? वाल्व वाटर आउटलेट में, रेडिएटर के ऊपर, वाटर इनलेट में, वाटर जैकेट में। तो इसका उन्नीसवें का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, वाटर आउटलेट में। बीसवां क्वेश्चन है कि रेडिएटर साफ करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? Reverse flushing, reverse flushing, round flushing, choking, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बीसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, इसका बीसवें का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए इसका सही होगा रेडिएटर फ्लशिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से किसका प्रयोग ऑटोमोबाइल में जमाव रोधी के लिए प्रयुक्त किया जाता है? Propyl propyl alcohol, ethanol, methanol, ethylene glycol. तो इसका सही आंसर होगा एथिलीन ग्लाइकोल का उपयोग किया जाता है। बाईसवां क्वेश्चन है हमारे पास कि पर्याप्त कूलिंग न करने से इंजन में कौन सी समस्याएं आ जाती है? सीजिंग, प्री इग्निशन, नॉकिंग या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। तेईसवां क्वेश्चन है कि इंजन को बाहरी रूप से धोने से क्या फायदा होता है? कि इंजन के पुर्जों के संभावित नुकसान का पता चल जाता है, इंजन में जंग नहीं लगती है, इंजन की कूलिंग अच्छी होती है, उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन इसका सही होगा तेईसवें का। चौबीसवां क्वेश्चन है कि निम्न में से एंटी फ्रीज कौन सा कार्य करता है? रेडिएटर का को जंग से बचाता है, इंजन को ज़्यादा ठंडा करता है, रेडिएटर में पानी की खपत कम करता है, रेडिएटर को पानी जमने से रोकता है। तो चौबीसवें का सही आंसर होगा ऑप्शन डी, रेडिएटर का पानी जमने से रोकता है। पच्चीसवां क्वेश्चन है कि किस साधन में एयर कूल्ड इंजन का प्रयोग करना गलत होता है? पानी खींचने में प्रयुक्त पंप, स्कूटर में, बस में या मोटरसाइकिल में। तो उस, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, सी सही होगा, बस के अंदर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा छब्बीसवां क्वेश्चन होगा कि एयर कूल्ड इंजन में सिलेंडर के बाहर बनी संरचना कहलाती है, क्या कहलाती है? फिन्स कहलाती है। सताईसवां क्वेश्चन है, निम्न में से थर्मोस्टेट वाल्व क्या कार्य करता है? इंजन ऑयल के दाब को नियंत्रित करना, रेडिएटर के जल के ताप को नियंत्रित करना, रेडिएटर के दाब को नियंत्रित करना, इंजन ऑयल के ताप को नियंत्रित करना। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, रेडिएटर के जल के ताप को नियंत्रित करना। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है कि रिवर्स फ्लशिंग विधि का प्रयोग किया जाता है। रिवर्स फ्लशिंग विधि का प्रयोग कहाँ किया जाता है? फिल्टर को साफ करने के लिए, रेडिएटर को साफ करने के लिए, या सिलेंडर को साफ करने के लिए, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड को साफ करने के लिए। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, रेडिएटर को साफ करने के लिए। उनतीसवां क्वेश्चन है कि रेडिएटर में पानी की प्रवाह की दिशा होती है, क्या होती है? सभी दिशाओं में, तली से ऊपर की ओर, ऊपर से तली की ओर, दोनों ओर। तो इसका सही आंसर होगा ऊपर से तली की ओर। तीसवां क्वेश्चन है कि रेडिएटर पंखा हवा को कैसे व्यवस्थित करता है? बाएं से दाएं, आगे से पीछे, पीछे से आगे, या बाएं दाएं से बाएं। तो इसका बी आंसर, बी ऑप्शन सही होगा, आगे से पीछे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास इकतीसवां क्वेश्चन है कि रेडिएटर पंप का कार्य एक निम्न में से क्या है? पानी को उबलने से बचाना, पानी को ठंडा करना, जल को परिचालित करना, परिचालित करना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जल को परिचालित करना। बत्तीसवां क्वेश्चन है कि रेडिएटर में ताप का संचरण किस विधि के द्वारा किया जाता है? चालन द्वारा, सेवन द्वारा, विकिरण द्वारा, चालन और सेवन दोनों द्वारा। तो सेवन द्वारा होता है इसका सही आंसर। तैंतीसवां क्वेश्चन है कि शीतलन के प्रयोग करने का प्रायोजन, प्रायोजन होता है मशीन के रखरखाव के लिए, कार्यरत उपकरण, उप, उपकरणों और मशीनों को ठंडा करने के लिए, आसानी से मशीन को ऑपरेट करने के लिए, मशीन की गति को बढ़ाने के लिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, कार्यरत उपकरणों और मशीन को ठंडा करने के लिए शीतलन का प्रयोग किया जाता है, शीतलन के प्रयोग का प्रयोजन है। चौंतीसवां क्वेश्चन है हमारे पास कि इंजन में पानी का स्तर कम रखने का पर क्या प्रभाव पड़ता है? कि पिस्टन का टूटना, इंजन का नॉकिंग, बेयरिंग की खराबी। तो उपरोक्त सभी इसका सही आंसर होगा। पैंतीसवां क्वेश्चन है कि रेडिएटर में ताप स्थानांतरण की विधि होती है, चालन सेवन, चालन सेवन, चालन सेवन, विकिरण। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सेवन। ऑटोमोबाइल इंजन में थर्मोस्टेट का प्रयोग किसके नियंत्रण के लिए किया जाता है? शीतलन तंत्र का ताप नियंत्रित करने के लिए ली गई वायु के ताप को नियंत्रित करने के लिए, लुब्रिकेशन ऑयल के ताप को नियंत्रित करने के लिए, या निकलने वाले गैसों के ताप को नियंत्रित करने के लिए। तो इसका सही आंसर होगा शीतलन तंत्र का ताप नियंत्रित करने के लिए। तेईस, तैंतीस, सैंतीसवां क्वेश्चन है हमारे पास कि वाटर कूलिंग सिस्टम में सिलेंडर के चारों तरफ बने होते हैं, क्या बने होते हैं चारों तरफ? वाटर जैकेट बने होते हैं। सोडियम का गलनांक बिंदु कितना होता है? 98 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। रेडिएटर बना होता है, किसका बना होता है? तांबा और पीतल दोनों का बना होता है। वाटर कूलिंग के प्रकार है thermosiphon water cooling, pump cooling, A और बी दोनों। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं। या कमेंट बॉक्स में कीजिए करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। निम्न में से वाटर कूल्ड इंजन होता है, वाटर कूल्ड इंजन कौन सा होता है? फोर स्ट्रोक इंजन होता है। निम्न में से इंजन एयर कूल्ड होता है। टू स्ट्रोक इंजन होता है वो इंजन एयर कूल्ड होता है। फिर क्वेश्चन आता है तियालीसवां क्वेश्चन हमारे पास कि रेडिएटर में किस प्रकार से पानी कम होता है, किस प्रकार से पानी कम होता है? हेड गैस की टूटी होना, कोर से लीकेज, प्री इग्निशन होना, ए और बी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा ए और बी दोनों। इंजन में पानी के तापक्रम को दर्शाने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? टेम्परेचर प्रयोग किया जाता है। इंजन के कार्य करने के लिए आवश्यक तापक्रम कितना होना चाहिए? ऑप्शन डी 50 से 70 डिग्री के बीच में। रेडिएटर को फटने से बचाने के लिए लगाया जाता है, क्या लगाया जाता है? रेडिएटर प्रेशर कैप लगाई जाती है उसके अंदर, ठीक है। रेडिएटर कैप में कितने वाल्व लगे होते हैं? दो वाल्व लगे होते हैं, एक तो प्रेशर प्रेशर को कंट्रोल करता है, एक उसको बॉईल करने में सहायता करता है। फिर अड़तालीसवां क्वेश्चन है इसके अंदर, रेडिएटर फैन को चलाने के लिए कौन सा बेल्ट का प्रयोग किया जाता है? वी बेल्ट का प्रयोग किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब थर्मोस्टेट वाल्व बंद होता है तो पानी बहती है, पानी पानी किधर बहता है? बाईपास वाल्व से। थर्मोस्टेट वाल्व लगा होता है, कहाँ लगा होता है थर्मोस्टेट वाल्व? सिलेंडर हेड में। फिर इक्यावनवा क्वेश्चन है कि बाईपास वाल्व लगा होता है, कहाँ लगा होता है बाईपास वाल्व? सिलेंडर ब्लॉक में। वाटर पंप का वह भाग जो पानी को तेजी से तेजी से सिलेंडर ब्लॉक में भेजता है उसे क्या बोलते हैं? इंपेलर। फिर वैक्यूम वाल्व कब खुलता है? 0.35 से लेके 0.27 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, तो इस पे खुलता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास चौवनवा क्वेश्चन। चौवनवा क्वेश्चन है हमारे पास कि रेडिएटर के चोक होने पर साफ करने के लिए प्रयोग किया जाता है, क्या प्रयोग किया जाता है? जल का प्रयोग किया जाता है। बिना पंप का वाटर कूलिंग सिस्टम क्या कहलाता है? थर्मोसाइफन कहलाता है। देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिना पंप का वाटर कूलिंग सिस्टम क्या कहलाता है? थर्मोसाइफन कहलाता है। वाटर पंप को शक्ति प्रदान किया जाता है, शक्ति किसके द्वारा प्रदान की जाती है? कमेंट बॉक्स में कीजिए कि वाटर पंप को शक्ति किसके द्वारा प्रदान की जाती है, केम शाफ्ट के द्वारा या क्रैंक शाफ्ट के द्वारा, ठीक है। सतावनवा क्वेश्चन है कि वाटर कूलिंग के लिए प्रयोग किया जाता है ग्रेफाइट, लिथियम, जल, सोडियम, तो इसका क्या होगा? वाल्व कूलिंग के लिए सोडियम का प्रयोग किया जाता है। अट्ठावनवा क्वेश्चन है कि वाटर कूलिंग में रेडिएटर के पाइप ठंडे होते हैं, ठंडे होते किसके द्वारा? हवा से। वाटर कूलिंग में रेडिएटर के पाइप ठंडे होते हैं हवा से होते हैं, ना कि पानी से, ठीक है। फिर 59 क्वेश्चन है, शीतलक मिलाया जाता है, शीतलक मिलाया जाता है मशीनों के रखरखाव के लिए, कार्यरत उपकरणों को ठंडा रखने के लिए, मशीनों की गति बढ़ाने के लिए, मशीन की दक्षता बढ़ाने के लिए, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, कार्यरत उपकरण को ठंडा रखने के लिए। साठवां क्वेश्चन है, थर्मोसाइफन सिस्टम में होता है, थर्मोस्टेट होता है, इसका सही आंसर होगा साठवें का थर्मोस्टेट, ए ऑप्शन सही होगा।